हेलो बच्चों, सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ है दो बैलों की कथा। इसमें आज हम बहुत ही संक्षिप्त प्रश्नोत्तर कर रहे हैं, जो आपके बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर में अत्यंत काम में आने वाले हैं। पहला प्रश्न है कि प्रेमचंद ने अपनी कहानी दो बैलों की कथा में किसका वर्णन किया है? तो दो बैलों की कथा में जो वर्णन किया है वह है बैलों की मित्रता का, ध्यान रखिएगा। दूसरा हमारा प्रश्न है कि दो बैलों की कथा पाठ हिंदी साहित्य की किस विधा के अंतर्गत आता है? तो यह कहानी के रूप में लिखा गया है, इसलिए यह कहानी विधा के अंतर्गत आता है। हर प्रश्न को ध्यान से याद भी रखिए। अगर आपको जवाब पता है तो कमेंट सेक्शन में बताते भी जाइए। एक हमारा नेक्स्ट इससे प्रश्न है, दो बैलों की कथा कहानी के लेखक कौन हैं? तो लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद जी। आप सभी जवाब देते जाइए और जिनके सबसे ज़्यादा जवाब सही होंगे उनका नाम मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अनाउंस भी करूँगी और उन्हें अप्रिशिएट भी किया जाएगा। एक और हमारा प्रश्न जो है वह आ रहा है कि प्रेमचंद अपनी किस प्रकार की रचनाओं के लिए प्रसिद्ध हुए थे? तो आप ये ध्यान रखिएगा, उन्होंने उपन्यास ज़्यादा लिखे थे, उपन्यासों के लिए वो फेमस थे। कहानियाँ भी लिखी हैं लेकिन उपन्यास के लिए काफ़ी प्रसिद्ध हैं वो। उसके बाद हमारा प्रश्न आ जाता है कि दो बैलों की कहानी में किस किस का संबंध दिखाया गया है? तो संबंध जो यहाँ पर दिखाया है वह किसान और उसके पशुओं का जो संबंध है वह दिखाया गया है। एक और प्रश्न आता है कि लेखक के अनुसार सबसे बुद्धिहीन जानवर किसे समझा गया है? बुद्धिहीन यानी जिसमें कम बुद्धि हो, तो यहाँ पर गधे को बुद्धिहीन जानवर माना गया है कहानी में। फिर एक और इसी से संबंधित प्रश्न आ जाता है कि हम जब किसी व्यक्ति को मूर्ख बताते हैं तो उसे क्या कहते हैं? आप सभी को पता है, जब हम किसी को मूर्ख बताते हैं तो उसे गधा कहा जाता है। प्रश्न आता है कि गाय किस दशा में सिंघनी का रूप धारण कर लेती है? तो ब्याही हुई गाय जो होती है वह सिंघनी का रूप धारण कर लेती है, जिसका बच्चा होता है नया नया वह। प्रश्न आता है कि गधे के चेहरे पर कौन सा स्थायी भाव सदा छाया रहता है? विषाद का भाव उसके चेहरे पर हमेशा छाया रहता है। एक और इसी से संबंधित प्रश्न है कि भारतवासियों को किस देश में घुसने नहीं दिया जा रहा था? अमेरिका में घुसने नहीं दिया जा रहा था। प्रश्न है कि किस देश के लोगों की एक विजय ने उन्हें सभ्य जातियों के लोगों में स्थान दिला दिया? इसका सही जवाब है जापान।
प्रश्न आता है कि हीरा और मोती बैलों के स्वामी का नाम क्या था? आपने कहानी पढ़ी है तो जल्दी से बता दीजिए, जवाब मैं भी बता रही हूँ। नाम था झुरी। झुरी के दोनों बैल किस जाति के थे? दोनों बैल जो जाति थी वो थी पछाई जाति के थे बच्चों। और झुरी के साले का नाम क्या था? एक प्रश्न ये भी आ गया है, तो नाम ही था गया। साले का नाम क्या था? गया। दोनों बैल कौन सी भाषा में एक दूसरे के भावों को समझ लेते थे? तो दोनों बैल मूक भाषा में, जिसमें हम बोलते नहीं हैं, चुपचाप इशारों की भाषा में बात करते हैं। तो दोनों बैल कौन सी भाव भाषा में बात करते थे? मूक भाषा में बात किया करते थे। प्रश्न है कि झूरी ने प्रातः ही नाद पर खड़े बैलों को देख करके क्या किया? उन्हें गले से लगा लिया था। तो उन्हें गले से लगा लिया, यह सही जवाब है। प्रश्न आ जाता है कि कैसे नमक हराम बैल हैं, एक दिन वहाँ काम ना किया। ये शब्द किसने कहे थे? ये कहे थे झूरी की पत्नी ने। प्रश्न आता है कि दूसरी बार गया बैलों को कैसे ले गया? दूसरी बार जब लेकर के गया था तो बैलगाड़ी में जोत करके लेकर के गया था। गया की लड़की को बैलों से सहानुभूति क्यों थी? क्यों थी? क्योंकि सौतेली माँ मारा करती थी उस बच्ची को, इसलिए उसे बैलों के साथ सहानुभूति थी। फिर प्रश्न है कि गाय के गया के घर में दूसरी बार बैलों की रस्सियाँ किसने खोली थी? बैलों की रस्सियाँ खोली थी गया की बेटी ने। प्रश्न है, हीरा ने मोती को गया की पत्नी पर सींग चलाने से मना क्यों कर दिया था? इसलिए किया था क्योंकि वह स्त्री जाति की थी और महिलाओं पर सींग चलाना सही नहीं होता, ये कहा था हीरा ने मोती को। गिरे हुए बैरी पर सींग ना चलाना चाहिए, ये शब्द किसने कहे थे? ये कहे थे हीरा ने। खेत के मालिक ने दोनों बैलों को कहाँ बंद कर दिया था? तो कांजी हाउस में बंद किया था उन्हें। दीवार को तोड़ना से बैलों की कौन सी भावना का बोध होता है? यहाँ पर विद्रोह की भावना जो है वह दिखाई गई है। मोती द्वारा दीवार गिराने पर भी कौन सा जानवर नहीं भागा? नहीं भागा वह था गधा। दोनों बैलों को कांजी हाउस में कितने दिन रहना पड़ा था? कांजी हाउस में उन्हें एक सप्ताह तक रहना पड़ा था। ये हमारे अति संक्षिप्त प्रश्नोत्तर हैं जो आपके काम आने वाले हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। मैं हमेशा इसी तरह के नए क्वेश्चंस लाने का प्रयास करती हूँ, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। और हिंदी के जितने भी वीडियोस हैं हिंदी भाषा में, हिंदी माध्यम से सभी क्लासेस के लिए लाने का प्रयास हमारा होता है।
और आपने अगर इसी तरह के क्वेश्चंस के लिए आपको गाइड बुक की ज़रूरत है तो मैंने सेलर का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से कांटेक्ट करके ले सकते हो। एमबीडी और दीपक गाइड आप इसके लिए भी ले सकते हैं, जिसमें सारे ग्रामर पोर्शन भी काफ़ी अच्छे से हल किया गया है। काफ़ी सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बुक्स के नेम पूछते रहते हैं, इसीलिए मैंने आपको नंबर प्रोवाइड करवाया है। और अगर लोकल मार्केट से आप लेना चाहते हो तो कोई भी गाइड आपको हिंदी की मिल जाएंगी, सभी में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिल जाएंगे।